आज का यह वीडियो आपको बहुत कुछ सिखाने बाला है यानि कि आज ये समझ लोग आपको एजुकेशन मिलने बाली है एजुकेशन के साथ साथ आपको एक ऐसी सच्चाई पता होना चाहिए आपको ऐसी जानकारी मिलने बाली है जिसे साथ बहुत लोग नहीं बताने की ग तो दोस्तों मैं आज बताने वाला हूं आप लोगों को पता है कि एक पवन जल्लात है जो कि मत्रा जेल में पूरी तैयारी करके बैटा है रसी गीजर सब कुछ तैयारी करके बैटा है एक तरब जो कि पूरे देश में ना जाने ऐसे कितने मुझरिम दोस्तों पकड़े गए ह जिनकी तैयारियां हो रही है यानि कि उन्हें का क्या पैसला आएगा कभी भी पैसला आ सकता है कि उन्हें उम्र कैद दी जाए या पिर उन्हें दोस्तों फांसी दी जाए इस पर पैसला आना बागी है लेकिन पवन जलाद है एक तरह पूरी तैयारी करके बैठा है वहीं दो सब कुछ एटू जैड दीजर सब कुछ बिलेक अपड़ा एकदम रेडी दोस्तो यह सब कुछ तयार तो करता है लेकिन इसके बाद भी ऐसे बहुत कार्य होते हैं जिन्हें करना होता है जैसे कि किसी मुझरम को अगर पांसी की सजा सुनाई जाती है तो उस पर दोस्तो वह प उनका भी पैसला आ जाएगा दोस्तो एक तरब दोस्तो सबनम और सलीम और दोस्तो कई ऐसे भारत देश में ऐसे मुझरम हैं जो की बड़े बड़े ऐसे कार करके बैठी है एक मनीस्ता बालमीगी का केस भी चल रहा है जिसमें लगवाग चार आरोपी पकड़े गई उनका भी पैसला आना बाकी है दोस्तों एक हातरस का केस था उसमें भी चार आरोपी पकड़े गई और उनकी भी तैयारिया की जा रही है कि उन्हें नयायले क्या पैसला सुनाता है लेकिन इसके लिए जो पवन जलाद वापूंड रूप से तैयार है और तैयारिया कैसे कर रहा ह दोस्तों जो भी सजा तुरंत गोस्त होने के बाद वह पवन जलाद अगर सबन और सलीम को नयाय लेके दोरह है सजा सुनाई जाती है तो वह पवन जलाद उसके तैयारिया कैसी रहने वाली है दोस्तो उसकी तयारिया इस परकार से रहती है कि पहले जो रसी लटकाई जाती है उसमें दोस्तो बहुत सोच बिचाल किया जाता है जब सजा सुनाई जाती है उसके बाद जो जलाद होता है उसके द्वारा बहुत तैयारियां की जाती है दोस्तो सजा सुनाने के बाद जो मुझरम होता है उसका बजन आपा जाता है कि किस मुझरम में कितना बजन है यानि कि किसी मुझरम में बजन हो जैसे की 65 kg हो 65 kg तो दोस्तो वह जो जल्लाद होता है पवन जल्लाद की बात कर लेते हैं दोस्तो पवन जल्लाद के द्वारा दोस्तो एक बोरी ली जाती है बड़ी सी बोरी उसमें रेत भर दिया जाता है या मिट्टी भर दिया जाती है और लगवग उसका बजन उतना ही रखा जाता है जितना की मुझरम में बजन होता है यानि पहले मुझरम के जो बजन होता हुआ नाप लिया जाता है और फिर उतनी बजन की वो बोरी ली जाती है फिर उस बोरी को उस रसी से लटकाया जाता है और फिर वही सब कुछ किरिया रहती है जो की दोस्तो जब भासी दी जाती है उस समय की जो प्रकिरिया रहती है वही सब कुछ प्रकिरिया करके देखता है वह जलाद और देखता है कि एकदम जटका लगने से क्या रसी टूट जाती है या पिर वही की वही रहती है तो दोस्त में आगया होगा कि जो पवंजलाद है उसकी तैयारिया किस तरीके से चल रही हैं दोस्तों तुरंत मुझरम गोसे तो होते ही यहाँ सब कार चालू हो जाएगा पवंजलाद अपना कारकरब चालू कर देगा यहाँ सब कुछ प्रकरिया चलती रहेगी भारत देश में जितने मुझरमों के दोस्तों पूरा बजन लिखा जाएगा उस बजन के इसाब से वहाँ पवंजलाद अपनी प्रैक्टिस करेगा प्रैक्टिकल करके देखेगा और सब कुछ रेडी करके तैयार करके रखेगा क्योंकि पूरा सोच विचार पूरा ध्यान दिया जाता है कि कहीं उस समय कोई गलती ना हो जाए कोई ऐसी एक मिश्टिक ना हो जाए जिसकी बज़े से दोस्तों कोई बड़ी प्रॉलम खड़ी हो जाए इसलिए उस समय बहुत बड़ी बात का ध्यान दिया जाता है वो पबन जलात के दोआरा बहुत बड़ी तैयारिया की जाती है जिस रसी का प्रयोग किया जाता है वह रसी मजबूत है या कमजोर है उस पर भी ध्यान दिया जाता है जो गीजर यूज हो रहा है वह गीजर एकदम सही है कहीं टूट दो नहीं जाएगा दोस्तो वही सब कोच यान दिया जाता है जो पहले हो चुका है पर उसी इसाब से पूरा कारकरम चालू हो जाता है दोस्तो यह बीडियो है कि एजुकेशन की तरह सही है मैं एकदम सिंपल बासा सरल बासा में समझाने की कोसिस कर रहा हूँ और मुझे आसाई की मेरी जो जानकारी दी जा रही है वह आप लोगों की समझ में जरूर आ रही होगी दोस्तो अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी मेरा वीडियो पसंद आ रहा हूँ तो अगर आप पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राब बेल आइकन को जरूर दाव देना दोस्तो अगर मैं थोड़ी सी मेनत कर रहा हूँ तो आप भी थोड़ी सी मेनत कर दीजिए वीडियो को सेर कर दीजिए तो दोस्तों आज के इस वीडियो मैंने सच में बहुत बड़ी जानकारी दी है बहुत से लोगों से आप लोगों ने सुना होगा कि पुतले को लटकाये जाता है यहाँ बात भी सच है कभी कभी दोस्तों पुतले को भी लटकाये जाता है लेकिन उसमें बजन भी उतना ही रखा जाता है जैसे कि अगर किसी मुझरम में 60 केजी बजन है तो उस पुतले में भी उतना ही बजन रखा जाता है उस बजन को अगर कम जानदा होता है तो उसमें कुछ ऐसा बजन लटका दिया जाता है बांग दिया जाता है उस पुतले से ताकि मुझरम के बरावर वह बजन हो जाए फिर उसे लटकाए जाता है और फिर पता चलता है कि रसी वह बजन जेल पाती है या नहीं जेल पाती यहाँ बात सचमच आप लोगों की समझ में आ रही होगी जो मेरे द्वारा बताई जा रही है पवन जल्लाद लगातार अपनी तयारियां कर रहा है उसने मत्रा जेल में पूरी तयारियां करके रखी है एकदम गीजर रसी सब कुछ रेड़ी करके तयार करके रखा है एकदम जाडू बगरा लगा के एक कम रेड़ी है, और बस वहां इंतिजार कर रहा है, कि कब क्या होने वाला है, दोस्तो पवन जलात के बारे मैं दो बाते में बोला चाहता हूँ, जिन्हें जानकर आप हैरान हो जाओगे, दोस्तो पवन जलात के पिता जी भी जलात थे, उनके कि बेटेंे ने बहुत मेनद की सरकारी नौकरी पाने की लेकिन किसी वज़े से सरकारी नौकरी नहीं लगपाई और उसने मना भी कर दिया कि मैं जल्लाद Wonka तो तो थोस्तों यह मुझे मंतली उसे साथ यार रुपे मिलते हैं, दोस्तों या जो पांजी का कारकरम होता है, वो अब पूरी जिन्दरी वर तो चलता नहीं या पूरी साल तो चलता नहीं, इसलिए दोस्तों ये कारकरम कभी कभी चलता है, इसलिए दोस्तों जो बीच में फिरी टाम रहता है, उस समय म वहाँ पबन जलाद कपड़ों का कारकरम करता है यानि गली-गलीओं में कपड़े बेचता है यानि उसकी जो पारिबार का हालत है वहाँ बहुती नाजुक है और वहाँ अपनी सेलरी को लेकर बहुत दुखी हो जाता है लेकिन दोस्तों इस वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा कि अगर सबनन और सलीम को अगर वह पांसी की सज्जा सुनाई जाती है तो उस प्रकार से पबन जलाद की क्या-क्या तैयारिया रहेंगी यह सब कुछ समझ में आ गया होगा समझ में आ गया हो तो शेर जरूर कर देना धन्यबाद